नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है। श्री कृष्ण कहते हैं कि ये चीज़ें मनुष्य को अपने घर की ये चीज़ें भूल से भी दूसरों को उधार में अथवा भेंट में नहीं देनी चाहिए। इन चीज़ों के साथ ही घर से लक्ष्मी भी चली जाती है। दोस्तों, हमें बचपन से ही सिखाया जाता है कि दूसरों की मदद करने से, दूसरों को दान देने से मनुष्य को पुण्य मिलता है। भगवान श्री कृष्ण के अनुसार जो मनुष्य अच्छे कर्म करते हैं उन्हें उसका अच्छा फल ही मिलता है। परंतु कुछ चीज़ें ऐसी होती जो आपको भूल से भी दूसरों को नहीं देनी चाहिए, क्योंकि ये चीज़ें अगर आप दूसरों को देते हैं तो इन चीज़ों के साथ आपके घर की सुख समृद्धि भी चली जाती है, क्योंकि इन्हीं चीज़ों के साथ आपके घर की शांति, सुख समृद्धि जुड़ी हुई होती। अगर ये चीज़ें आप दूसरों को दे देते हैं तो आपको दरिद्रता का सामना करना पड़ सकता है। विष्णु पुराण में इन चीज़ों का उल्लेख किया गया। इन चीज़ों का संबंध महालक्ष्मी से माना जाता है और हम सभी जानते हैं महालक्ष्मी का हमारे जीवन में कितना अधिक महत्व है। जिस घर पर महालक्ष्मी की कृपा होती है वहाँ पर सदैव धन, वैभव, सुख समृद्धि का आगमन होता है। अगर महालक्ष्मी किसी कारणवश रुष्ट हो जाती है तो घर से सुख संपत्ति और वैभव भी नष्ट हो जाता है। ये आप भी ये ध्यान में रखें कि आपके घर में मौजूद ऐसी चीजें जिसका संबंध माँ लक्ष्मी से दूसरों को कभी उधार में ना दें। अगर आप भी चाहते हैं कि माँ लक्ष्मी की कृपा आप पर सदा बनी रहे तो आप इस वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके BELL ICON को जरूर प्रेस करें कि आप ऐसे आध्यात्मिक जानकारी वाले वीडियो देख सकें। तो आइए जान लेते हैं कौन सी है वो चीजें दूसरों को कभी देनी नहीं चाहिए। सबसे पहली चीज है पत्नी के गहने। दोस्तों, स्त्रियों के आभूषणों माँ लक्ष्मी का प्रतीक माना जाता है। सुंदर आभूषणों से सुशोभित स्त्री माँ लक्ष्मी के प्रतिबिंब की तरह दिखाई देती है। इसलिए जब भी हम गहने खरीदते हैं तो सबसे पहले माँ लक्ष्मी के सामने रखकर उनकी पूजा करते हैं और इसके बाद ही उन्हें पहनते हैं। घर की स्त्रियों को घर की लक्ष्मी माना जाता है। उनके गले में आभूषणों का होना सुख समृद्धि को दर्शाता है। इसलिए अपनी पत्नी के गहने कभी किसी उधार में या दान दूसरों को इस्तेमाल के लिए कभी देने नहीं चाहिए। खासकर सुहागिन महिलाएं अपना मंगलसूत्र, पायल और बिछिया कभी किसी अन्य महिला को इस्तेमाल के लिए ना दें। इससे घर की बरकत और भाग्य भी उन गहनों के साथ चला जाता है। माता लक्ष्मी अत्यंत रुष्ट हो जाती हैं। ये अपने घर में सुख समृद्धि बनाए रखने के लिए उन गहनों को दूसरों को इस्तेमाल करने के लिए ना दें। दूसरी चीज़ है झाड़ू। तो झाड़ू जो सफाई के लिए काम आता है, हमारे घर से नकारात्मक ऊर्जा को दूर करता है, वह स्वयं माँ लक्ष्मी का प्रतीक माना जाता है। ऐसा माना जाता है कि झाड़ू में माता लक्ष्मी का निवास होता है, इसलिए अपने घर की झाड़ू कभी किसी को उधार में या उपयोग के लिए ना दें। अगर झाड़ू खराब हुई है तो उसे किसी प्रवाहित जल में बहा दें, लेकिन उसे किसी को उधार में ना दें या कचरे में ना फेंकें, क्योंकि अगर आपके घर की झाड़ू कोई दूसरा उपयोग करता है तो इसका असर आपके घर की सुख शांति पर पड़ता है। इसके साथ ये भी बात ध्यान में रखें कि दूसरों के घर के झाड़ू का अपने घर में कभी प्रयोग ना करें, क्योंकि ऐसा करने से उनके घर की नकारात्मक ऊर्जा आपके घर में आ सकती है। तीसरी चीज़, सूरज डूबने के पश्चात दूध, दही, चावल, नारियल, आटा ऐसी सफ़ेद चीज़ों का दान करना, दूसरों को उधार में देना अशुभ माना जाता है। ऐसा माना जाता है कि कि सफ़ेद चीज़ों से बुरी नज़र जल्दी लग जाती है। इसलिए सूरज अस्त होने के पश्चात अपने घर की ये वस्तु दूसरों को नहीं देनी चाहिए। इन चीज़ों का दान करने से आपके घर की सकारात्मक ऊर्जा कम हो सकती है। यदि आप किसी को देना ही चाहते तो उन्हें बाजार से खरीद कर दे सकते हैं, परंतु अपनी रसोई घर से उठा ये चीज़ें भूल से भी दूसरों को ना दें। खासकर नमक तो भूल से भी नहीं देना चाहिए। चौथी बात दोस्तों, माँ लक्ष्मी धन की देवी है। माँ लक्ष्मी हमारे घर में सदा विराजमान रहती, ऐसा हमें सदा ही प्रयास करना चाहिए। जिस घर पर माँ लक्ष्मी की कृपा होती वहाँ पर धन की वृद्धि अवश्य होती है। इसलिए यदि आपने अपनी पत्नी के पास कोई धन रखा हो तो वह पैसा किसी को उधार में नहीं देना चाहिए। अगर आप किसी को अपने पत्नी के पास रखा हुआ धन उधार में देते हैं तो आपके घर से लक्ष्मी चली जाती है और भविष्य में आपको पैसे की तंगी का सामना करना पड़ सकता है। खासकर किसी त्योहार या एकादशी के दिन अपनी तिजोरी में रखा हुआ धन दूसरों को कभी ना दें। पांचवी बात दोस्तों, माँ लक्ष्मी माँ लक्ष्मी वैभव प्रदान करने वाली, सौभाग्य देने वाली ममता की मूर्त है। साथ ही वह अन्नपूर्णा भी है। इसलिए हमें अन्न ग्रहण करने से पहले माँ अन्नपूर्णा को धन्यवाद अवश्य करना चाहिए। रसोई घर की शुद्धता और संपन्नता उतनी ही आवश्यक है जितनी धन। पांचवी वस्तु है रसोई घर का चकला बेलन और तवा। जी हाँ, अपने रसोई घर का चकला बेलन दूसरों को कभी इस्तेमाल के लिए या उधार में नहीं देना चाहिए। ये चीज़ें दूसरों को देने आपका भाग्य भी उन्हीं के साथ चला जाता और ये माँ लक्ष्मी को अत्यंत अप्रिय है, इसलिए ऐसा कभी न करें। अपने घर का चकला बेलन या तवा दूसरों को उपयोग के लिए कभी नहीं तो आपके घर में दुर्भाग्य का वास हो सकता। दोस्तों, ये थी वो पांच चीज़ें तो जो दूसरों को कभी उधार में नहीं देना चाहिए। वीडियो पसंद आने पर चैनल को लाइक जरूर करें। कमेंट में जय माँ लक्ष्मी लिखकर चैनल को सब्सक्राइब जरूर।